उत्तर परदेश में ग्राम पंचैस सज्चिव के 3000 से अधिक पदों के लिए जो है अधियाचन भेजा गया है आयोग को और यह जो भरती है इसके लिए क्या कुआलिफिकेशन से कब तक इसके फोर्म आएंगे और कैसे आपको परती भाग करना है इस भरती परकिया में सारी की सारी डिटेल जानकारिया आप लोगों के बीच हम दे रहे हैं तो इस वीडियो को आप सभी लोग भ्यान से देखेंगे और समझेंगे चीजों को और तभी से इसकी तयारी में आप लोग जूटेंगे यहाँ पर बात करते हैं ग्राम पंचायत सचीव के बारे में तो देखेगा इसके 3000 से अधिक पदों के लिए जो है अधियाचन आयोग को बेजा गया है आयोग आपका वही है UP, SSC इस तरीके की नजिस्वे विभाग की भरतिया कराता है तो जो अभ्यरती पैट दिये हुए है उन लोगों के लिए बहतर भरती होगी 3000 से अधिक रिक्त पदिस में आएंगे और इस भरती के लिए अब पैट के लिए जो घमसान मचा हुआ है जो अंगामा मचा हुआ है तो एक पैट की निश्चित कटोप के लिए मचा हुआ है पैट की जो कटोप है वो एक निश्चित अंक के अंदर होनी चाहिए ऐसा अभ्यरतों की मांग है कोई के अंक जो है इसके निर्धारित होने चाहिए कि इतने अंकों पर अभ्यरती पास होंगे तो अभ्याच्यों ने जो ग्यापन दिया है आयोग को उस ग्यापन के अनुसार अभ्याच्यों ने हवाला दिया है कि जिस तरीके से सिख्षक पातलता परिच्छा अर्थाथ UPTET कराई जाती है तो उसमें क्या होता है कि उसमें आपका समान्य जाती के लिए जो होता है वो 60% पर आपका जो है qualified होता है और अन्य जो category होती है Reservation Category, OBC, SC या आपकी जो है ST Category होती है या आपकी जो विकलांग Category होती है उन लोगों को लिए जो है 55% पर आपका जो है Qualify रखा गया है तो इसी चीज का हवाला देते हुए कहा गया है कि UP PAT की जो आपकी नई कटोप होनी चाहिए वो इसी तरीके के अनको के आधार पर होनी चाहिए क्योंकि इसमें जो है Negative Marking नहीं है और UP PAT में जो है आपकी 1Y4 की Negative Marking है तो उसको ध्यान में रखते हुए कहा गया है कि अंद्रिजव कैटेगरी की 50% पर होनी चाहिए कटोप और अन्य जो कैटेगरी है चाहिए आपकी ST हो ST हो या आपकी PH हो या OVC हो इन लोगों की जो कटोप है वो कही ना कही 45% पर होनी चाहिए तो ऐसा ग्यापन में कहा गया है और इसके लेकर के जो है मन्थन जारी है अब्याज़्यों के बीच और आयोग इसमें क्या निन लेता है क्या डिसीजन लेता है उसके बाद ही चीजे इस पर स्थोपाई लगी लेकिन फिलाल बात करते हैं इस भरती के बारे में जिसका विज्ञापन आने वाला है इसके लिए योग्यता आपकी क्या होगी तो योग्यता से पहले मैं आपको बता दूँ के ये ग्राम पंचयत सची होते क्या है तो देखेगा आपने ग्राम पंचयत में से लगबग 58,000 ग्राम पंचयत यूपी के अंदर है 58,000 ग्राम पंचयत यूपी के अंदर है और इसमें जो है आपकी जो पंचयत है उसके अंदर जो होती है ये परत्यक पंचयत के अंदर होता है एक परधान परधान इसको बोल सकते हैं या मुख्या इसको बोल सकते हैं तो मुख्या के बीच जो है उपर जो काम करता है मुख्या से उपर एक अधिकारी काम करता है उसक आपकी लाइट लगाने वाली योजना राइक जिंज Northern कोई काज्ए परधान कराता है तो वह पहले चेशी करके उस Allah काजे की जो हैं देखरेक करता है कि का ये सही हुला है नहीं है जो इस काजे के लिए अवन्टित द्धनदासी है है जो भी सरकार देती है उसका फोन हिस्सा परधान को एंद अकाउंट में दिया जलता है जिसको बॉलते हैं वीडियो जो है इस से थोड़ा सा अलग होता है लेकिन वीडियो को भी ग्राम पंचा सचीव का यहां पर उत्तर प्रदेश के अंदर दाइटवे दिया गया है तुकि इसमें बहुत ज़्याद पद रिक्त हैं 5-6 ग्राम पर जो आपके छोटे छोटे ग्राम होते हैं पांच शे गाउं पर एक जो है ग्राम पंचात सचिव की नियुक्ति होनी चाहिए लेकिन यहां जो आकड़े प्रस्तुत हो रहे हैं उसको लेकर के तो लगवग लगवग बारे से तेरे गाउं पर एक ग्राम पंचात सचिव है जो तीन हजार से ज़्यादा पद अदिश के वारा भर लिए जाते हैं और वीडियो से जो है इस तरीकी के काम ना कराए जाएं तो आपकी जो भरती है वो लगवग लगवग दस हजार में पूरी होगी लेकिन फिलहाल की कंडिशन में तीन हजार पदों के लिए ही अधियाचन भेजा गया है तो हम तीन हजार के आसपा और सी होगी या नहीं होगी तो देखेगा पहले जो है बात कर लेते हैं तो 12 पास इंडीरेश इसमें अपलाई कर सकते हैं किसी भी स्टीम से हो किसी भी सन में आपने किया हुआ हो और आपकी जो आईउ है आईउ की जो लिमित है वो 18 से 40 वर्स होनी चाहिए ये जो है सामान रहने जाती के लिए हैं ओविसी के लिए 18 से 43 तक और स्थी एस्टी या महिला के लिए के लिए जो होती है वो होती है आपकी जो आयू सीमा है वह 45 वर्स तक मैक्सिमा और पी-एज केंडि डेट्स के लिए जो होती है 18 से 50 वर्स तक आपकी आयू की लिविट होती है तो यह होगी आपकी आयू सीमा तीसी योग्यता बात करते हैं कि टिरपल सी आपके लिए चाहिए हो गया नहीं तो देखेगा यह आप जो है नेसेसरी नहीं है अलावन नहीं है कि टिरपल सी आपके पास जरूर होना चाहिए जिस तरीके से आपकी लेकपाल में जो है इस पद्ध के लिए मना कर दिया गया था बिल्कुल वही काम है क्योंकि लेकपाल वो तो फिर भी ज्यादा काम रहता है कम्प्यूटर का इन्हें उससे भी कम-काम है तो इसके लिए भी टिर्पल सी की योग्यता जो है हटा इस आप दो कहीं लोगा चाहिए करेवों सवाल Самरल यह उठता है कि यहां पर इसकी सेलेवर्स क्या होगी जैसे कि मैंने बता दिया है जिन लोगों ने पर इक्जाम्स दिया है वह इसमें परतिभा कर सकते हैं प्याट के बाद आपको जो है एक यहीं कर तो किया जाएगा Mens Exams के लिए Mens Exams में मतलब जो है मुख्य परिक्षा जो होगी आपकी इस exam के लिए वो रखे जाएगी इसमें मुख्य परिक्षा में वही चीज़े आपकी रहते हैं Hindi UP के अंदर Compulsor ही है Hindi सभी exam में UP SSC के पूछी ही जाती है और दूसरा चीज़ है सामान ने ज्ञान आपसे निश्चीती पूचा जाता है और आपसे जो पूचा जाता है वो पूचा जाता है आपकी जो अन्य चीज है जैसे कि reasoning आपसे जरूर पूची जाएगी बिलकुल लेटपाल के समान और वीडियो के समान आपको पेपर इसमें देखने को मिलेगा मैथ आपके लिए यहां से बन जाता है तो यह आपके लिए जो है UPFFC का syllabus होता है लगबग लगबग यही चीज़े आपसे पूछी आती है selection process यही होगा मुख्य परिक्षा के आदार पर आपका selections होगा shortlist candidates को मुख्य पर इक्षा में बैठने का मोका मिलेगा जो भी shortlist candidates है अभी यह तै हो जाएगा कि आपकी जो पैट की वही पुराना pattern रहता है परसंटाइल वाला निश्चित का टॉफ होती है उसके आदार पर यह हो जाएगा अब बात आती है इसके विज्चापन की तो विज्चापन इसका जो है देखेगा यहाँ पर number last में आपको देखने को मिल सकता है तो यह चीज़े आप लोगों के लिए थी आता करता हूँ वीजियो बेहता लगाओगा जैहिन धन्यवाज जैभरत